हेलो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में मैं आपको स्लीव डिजाइन मनना बताऊंगी तो यह मैंने अस्तर और ब्लांच के कपड़े की कटिंग और मार्किंग कर लिया मैं मेजर्मेंट दिखाती है तो इसका चड़ाई 9 इंच क्या है और स्लीव का लेंध 12 इंच है और स्ली स्लीव में लगाएंगे तो आगे के वीडियो में आपको दिखाती हूं कि किस तरह से इसका यूज करना है तो एक दो मैं आपको अच्छे से बना के दिखा देती हूं बागी का आपको ऐसे ही बना लेना है अपने जरूवत के बना लिया अब इसको हम काटके अलग कर और बाहर के साइड एक इंच छोड़के और यह जो हमारा डिजाइन है इसको अंदर किसाइड इसका कॉर्णर मिलाते हुए बिल्कुल बराबर बराबर से लगाना है और इसके दूसरे साइड भी आपको एक इंच छोड़ देना है इस लाई के लिए अब इसका जो एक्सट तो बिल्कुल आपको आधा इंच का मार्जन लेते हुए एक सीधी सिलाई लगा लेना है तो देखिए यहां पर मैंने सीधा सिलाई लगा दिया है अब इसको फोल्ड करते हुए नीचे के साइड इसके उपर भी एक हम सिलाई लगा देंगे ताकि जो यह हमारा डिजाइन है बिल्कुल अच्छा से बैठ जाए तो देखिए इसके उपर भी एक हमने सीधा सिलाई लगा लिया है और यह हम स्लीब का जो एक स्टा कपड़ा है कटिंग कर लेंगे और एक हम बुकरम लेंगे और बुकरम का लेंद हम बिल्कुल अपने स्लीब के लेंद के बराबर हैं तो आदारिंज पर मार्किंग करने के बाद बिच का अथाब मांता हैं जुए तो देखाते हूं किसलिये exhale मारगी करके और देखिए अब तो इस पे लिए करने के बाद धेई से एक हम यहां पर बॉक्स बना लिया है सब Red checklist 3 box बना थे दींटर से मार्क नहीं एक हमगें। झोट की हेफ से इसके बीच में डिजाइन बनां गेंगे तो यहां पर हम बरफी का सेव देंगे तो आप चाहें तो कुलाई लगाना है व तो देख आपको बाफर बाम और से इसको प्राइब करके और इस में काइब करके वी में इसले से काट के निकाल लेंगे तो तीनों बॉक्स का जो एक्स्ट्रा फैब्रीक है इसको हम काट के निकाल लेंगे तो देखिए जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है यह हमने निकाल दिया है अब इसमें हम छोटे-छोटे बाहर के साइड कॉट्स लगा देंगे ताकि जब हम इसको पलटेंगे तो यह बिल्कुल हमारा फिनिसिंग के साथ सीधा हो जाएगा तो तीनों जो ही हमने कॉटिंग किया है वर्फी के सेप इसमें आपको किनारे किनारे पे कट लगा लेना है और इसको इस तरह से बीच से आपको कट के अलग कर लेना है अब इसको हम अंदर के साइड इस तरह से फोल्ड कर देंगे देखिए आपको अंदर के साइड बिल्कुल फिनिसिंग के साथ फोल्ड कर देना तो अब इसके उपर भी हम स्टिचिंग लगाएंगे तो आपको पूर स्टिचिंग लगा के बीच में व्लावर लगा कि डिजाइन कमप्लेट कर लियंग औरा कश कोमेंट चार के अधा क्ली थे instructions